ये मिट्ठू मियां हैं, आप इन्हें छोटे नवाब भी कह सकते हैं। सुबह सुबह इनसे मुलाकात हो गई, पहली नज़र में ही इश्क हो गया और हम उठा लाए इनको अपने घर। इनसे मुलाकात का किस्सा भी बहुत दिलचस्प है। ये हमारी कार के पहिए के नज़दीक थे और हमने इन्हें उठा लिया। इनको पकड़ने में थोड़ी मेहनत तो लगी। फिलहाल ये घर आए और घर आते ही बहुत उदास से हो गए। आपके सामने है, देखिए ज़रा, गहन चिंतन की मुद्रा में कोई गंभीर सोच है, सोच रहे हैं कि दोस्ताना कबूल किया जाए कि नहीं, मेरे साथ मेरे घर पे रहा जाए कि नहीं। फ़िलहाल ये रहेंगे क्योंकि और कोई विकल्प नहीं है अभी। काफ़ी देर तक यह चिंतन मनन करते रहे। इन्होंने क्या सोचा यही जाने, लेकिन फ़िलहाल हम ये समझ रहे हैं कि हालात को इन्होंने भी समझा और ये फ़ैसला किया कि यहीं रहेंगे। फ़िलहाल ये कहाँ से आए हैं मुझको इसकी जानकारी नहीं है। मेरे कार के पहिए के आगे थे, गलती से भी कार आगे बढ़ती तो एक दुर्घटना हो सकती थी। इनको मैं ले आया हूँ अपने घर। इनके सही मालिक का पता चल गया अगर तो इन्हें इनके मालिक के सुपुर्द कर दूँगा, और अगर नहीं पता चलता है तो इश्क तो हमें इनसे हो ही गया है, कुछ दिन में ये भी हमारी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाएंगे। हरकतें देख लीजिए इनकी, ये रहेंगे मेरे साथ। देखिए इन्हें। कुछ वक्त गुजरा, धीमे धीमे ये अपने रंग में आने लगे। इनकी बेहतरीन रंगबाजी का नमूना आपके सामने है। ये सोफे का चमकता हुआ पाया, इसमें ये अपनी तस्वीर देख रहे हैं, सोच रहे हैं कि कोई साथी और है, उसके आगे पीछे नाच रहे हैं, परंतु ये नहीं जानते कि ये इनका धोखा है। हाँ, धोखा तो हमें हो गया, हम इन्हें लाए थे तोता का बच्चा समझकर, पर पता चला कि ये love bird है, एक प्रकार की चिड़िया, love bird जो भी हो, प्यारे बहुत हैं ये। शाम हुई, डिनर का वक्त आते आते ये एकदम फैमिली मेंबर हो गए।
आलू बैंगन की सब्जी।
अब आप खुद ही देखिए, सबके पास जाना, हर थाली में कुछ ना कुछ लेना और खाना,
देखो पीछे नहीं जा रहा, खाना है ना, खाना भागता है।
हरकतें बहुत प्यारी सी।
मन है।
आपको भी अच्छी लग रही होंगी।
इनको आलू बैंगन की सब्जी अच्छी लग रही है।
लाइक, कमेंट और शेयर का मन धीमे धीमे आप लोग बना लीजिए।
थाली में
ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये छोटे नवाब, मिट्ठू मियाँ, love bird, आप इनको जिस नाम से भी जानिए, समझिए, पुकारिए, ये कह रहे हैं।
तुम उड़ाने के तुम्हें से दोस्ती ज़्यादा करो इनको। खा लो, ध्यान मत दो, देखो ये रहेंगे उतने में घूमते, सब लोग अपना अपना खाते रहो धीरे धीरे, ये घूमते रहेंगे।
और ये हरकतें भी जानबूझकर ऐसी कर रहे हैं कि आप लोग video पूरा देखें और लाइक कमेंट करने के लिए मजबूर हो जाएं।
ये हाथ बढ़ा के आगे बढ़ो। अरे राम रे।
इनका जादू चल चुका था। तीन दिन में ही ये बिल्कुल पारिवारिक सदस्य बन गए। तभी एक खबर आई जिससे मन को बहुत दुख हुआ, पर उसके लिए हम पहले से तैयार थे। पता चला कि बगल वाले ब्लॉक में एक साउथ इंडियन फैमिली रहती है, उन्होंने इन्हें पाला था और ये उड़ के हमारे पास आ गए, हमारी कार के पास, जहां से हम इनको ले आए। उन तक सूचना दे दी है, शाम तक ये चले जाएंगे। लाइक कमेंट कर दो अब।